तो हेलो एवरीवन, प्रीवियस सेशंस में exam रेल के इस कॉन्सेप्ट में हम लोगों ने इलेक्ट्रिकल मशीन्स में थ्री Phase Transformer के बारे में डिस्कशन किया, पूरा थ्योरेटिकल कवर कर लिया हम लोगों ने and general recommendation and exceptions के बारे में बात किया। आज के सेशन में उन्हीं कॉन्सेप्ट के बेसिस पे कुछ प्रीवियस ईयर में RRB JE और SSC JE के आए हुए क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं। कुछ टफ क्वेश्चंस हैं, कुछ न्यूमेरिकल्स हैं, कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं, तो सभी क्वेश्चंस में अपना आइडिया क्रिएट करते हैं और थ्री Phase Transformer के इस टॉपिक को और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाते हैं। तो चलिए एमसीक्यू के फर्स्ट क्वेश्चन में पहुंचने से पहले GATE ACADEMY के बारे में कुछ जानते हैं। हम लोग अभी GATE ACADEMY के चैनल पे हैं और RRB je 2024 में 7900 प्लस पोस्ट देखने के लिए मिल रहे हैं। GATE ACADEMY का जो कोर्स है CBT 1 499 में अवेलेबल है। CBT 1 और CBT 2 अगर दोनों चाहिए आपको 777 में आप इनरोल कर सकते हैं। जिस डेट पे आप इनरोल करते हैं CBT 1 और CBT 2 के जितने भी सिलेबस में मेंशन है ऑफिशियल सिलेबस में सब्जेक्ट, वो सारे के सारे इमीडिएट बेसिस पे आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। GATE ACADEMY में जो गेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, गेट एस्पिरेंट्स जो हैं 2025 के लिए अगर प्रिपेयर कर रहे हैं तो कोर्स का प्राइस ये है। एंड 2026 में अगर प्रिपेयर कर रहे हैं 2026 के लिए गेट, तो आप, अ, फोर टाइम्स फोर रुपीज़ में परचेस कर सकते हैं कोर्स को। एंड गेट 2027 जो कि इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स हैं, अभी अपने इंजीनियरिंग में हैं, बीटेक में हैं, वो अगर 2027 के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 6666 रुपीज़ में इजीली कोर्स परचेस कर सकते हैं। और इन कोर्सेस में get, get free smart course and dopamine course with GATE 2026 and 2027 courses. तो इन दोनों में आपको डोपामाइन और स्मार्ट कोर्स जो है GATE ACADEMY का वो भी प्रोवाइड किया जाएगा। एंड GATE ACADEMY के और भी कुछ कंटेंट्स हैं जैसे कि RRB JE और SSC JE 777 में, एंड कैंपस रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग का जो प्रोग्राम है वो 777 में अवेलेबल है। ऑल स्टेट AE JE examination जो कि 777 में अवेलेबल है। Smart course and dopamine 555 combo जो है 999 में अवेलेबल है। ESE non tech project management और आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग, ये सारे सब्जेक्ट्स जो हैं इन्वायरमेंटल, तो ये सारी चीज़ें आपको 777 में प्रोवाइड की जाएंगी। And GATE subject wise and combo जो है कोर्स अवेलेबल है, आप जाके वेबसाइट में चेक कर सकते हैं इनके बारे में, या फिर हेल्पलाइन पे कॉल करके आप ज़्यादा डिटेल्स ले सकते हैं। GATE ACADEMY में जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है ट्रिपल थ्री में आपको प्रोवाइड की जा रही है। टॉपिक वाइज टेस्ट रहेंगे इसमें एंड सब्जेक्ट वाइज टेस्ट रहेंगे, फुल लेंथ मॉक टेस्ट रहेंगे इसमें, राइट। और इन सारे सब्जेक्ट्स के लिए आपको अवेलेबल है E C E, I N, C S, M E, C E and C H. जो जनरल एप्टीट्यूड का बुक है GATE ACADEMY की तरफ से, specially preparing for GATE candidates, वो उसमें इतने सेक्शंस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। Numerical abilities, logical reasoning, verbal ability, special aptitude, total 521 pages हैं। इनको आप ट्रिपल टू रुपीज़ में ही केवल अवेल कर सकते हैं। And GST available on Google e books, link in description. तो आप चाहें तो ये एप्टीट्यूड का क्यूआर कोड आपको मेंशन है, आप यहाँ से स्कैन करके चीज़ों को अवेल कर सकते हैं। नेक्स्ट, आज के फर्स्ट सेशन की फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। थ्री फेज ट्रांसफार्मर का तो एक सिंपल सा ब्यूटीफुल सा क्वेश्चन है जो कि कुछ इस तरीके से है, सॉल्व करने की कोशिश करिए, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। तो दोनों तरीके के कैंडिडेट्स आप अपने कॉन्सेप्ट्स यूज़ कर सकते हैं। सॉल्व करिएगा, कोई टेक्निकल डिफिकल्टी होती है अंडरस्टैंडिंग में तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उसको रेक्टिफाई या फिर आपको समझाने की दूसरे वीडियोस में कोशिश की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है कि आ डेल्टा डेल्टा, देखिएगा ध्यान से, डेल्टा डेल्टा ट्रांसफार्मर हम लोग ड्रॉ कर रहे हैं। Connected three phase transformer can be connected in parallel with, तो यहाँ पे हम लोग थ्री फेज मेंस जो कि है, थ्री फेज मेंस सप्लाई जो है वहां से इस ट्रांसफार्मर को हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं कुछ इस तरीके से, राइट। और ये जो है लोड में कुछ इस तरीके से जा रहा है, थ्री फेज लोड। तो आपको पता है कि डेल्टा डेल्टा कनेक्शन में डेल्टा डेल्टा किस किस कनेक्शन के बारे में हम लोगों ने बात किया, या, या तो डेल्टा डेल्टा जीरो हो सकता है या तो 180 डिग्री हो सकता है। तो यहाँ पे दो कनेक्शंस पॉसिबल है, डी डी जीरो कनेक्शन और D D six connection, D D six connection, यही दोनों कनेक्शंस पॉसिबल हैं। नेक्स्ट, अगर हम लोग कोई ट्रांसफार्मर इसके साथ पैरेलली कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो उस ट्रांसफार्मर का उस ट्रांसफार्मर का भी फेज शिफ्ट जो होना चाहिए वो सेम होना चाहिए। Let me undo the things कि यहां से जब आप टैपिंग करते हैं तो लाइन टू लाइन वोल्टेजेस का जो फेज शिफ्ट है वो दोनों तरफ सेम होना चाहिए।
Just a second, line to line voltages, यहाँ पे सपोज करिए यहाँ पे वोल्टेजेस अवेलेबल है V at an angle 0 degree, तो यही सेम वोल्टेज, यही लाइन टू लाइन आपने टैपिंग किया हुआ है ना, दोनों लाइंस के बीच का वोल्टेजेस, कि सपोज करिए यहाँ का वोल्टेज आपने सपोज किया हुआ V at an angle 0 degree, तो यही same voltage line to line के अक्रॉस में वोल्टेजेस चेंज हो सकते हैं क्या? बिल्कुल भी नहीं। तो इसके भी अक्रॉस का वोल्टेज कितना होना चाहिए? V at an angle 0 degree. Same phasor groups को ही पैरेलली कनेक्ट किया जा सकता है। चार फेजर ग्रुप थे हमारे पास, एक 0 डिग्री, एक 180 डिग्री और एक, अ, 30 डिग्री लैग एंड एक 30 डिग्री लीड। ये चार कनेक्शंस आपको देखने के लिए मिल रहे थे। तो यहाँ पे लाइन टू लाइन वोल्टेजेस की टैपिंग, और यहाँ पे सपोज करिए इसका आउटपुट जो आ रहा है या तो 0 डिग्री आ सकता है या तो 180 डिग्री। तो लाइन टू लाइन वोल्टेजेस अगर यहाँ पे हम लोग सपोज कर लेते हैं V at an angle 180 degree possible है होना यहाँ पे, तो इसके इन दोनों लाइंस के बीच का यहाँ का जो ट्रांसफार्मर होगा उसका भी लाइन टू लाइन के अक्रॉस का वोल्टेजेस आपको सेम रखना पड़ेगा। लाइन टू लाइन के अक्रॉस का वोल्टेजेस आपको सेम मेंटेन करना पड़ेगा। कितना मेंटेन करना पड़ेगा? V at an angle 180 degree, V at an angle 180 degree, क्योंकि यहाँ पे कितना वोल्टेज है V at an angle 180 degree है, इसीलिए आपको जो इनकमिंग ट्रांसफार्मर होगा सिस्टम के साथ कनेक्ट होने वाला होगा उसका भी आपको सेम ही रखना पड़ेगा। V at an angle 180 degree है अगर ये, तो यहाँ पे का, यहाँ पे लाइन टू लाइन टैपिंग हो रहा है ना, तो यहाँ का भी वोल्टेज आपको V at an angle 180 degree ही रखना पड़ेगा। तो 0 डिग्री और 180 डिग्री में शिफ्ट होना चाहिए, या तो ये 0 भी हो सकता है ना, अगर ये V at an angle 0 degree होता तो ये भी V at an angle 0 degree आपको रखना पड़ता। तो यहाँ पे बताइएगा स्टार डेल्टा कनेक्शंस के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं कि डेल्टा डेल्टा ट्रांसफार्मर को किसी एक ट्रांसफार्मर के साथ पैरेलली कनेक्ट करना है, वो पॉसिबल कॉम्बिनेशन कौन सा हो सकता है। तो स्टार डेल्टा कनेक्शन में कितना कितना डिग्री पॉसिबल है ट्रांसमिशन फेज शिफ्ट, या तो माइनस थर्टी डिग्री लैग होगा या फिर plus thirty degree lead connection होगा। तो यहाँ पे पॉसिबल है क्या इतना फेज शिफ्ट हो पाना? 0 और 180 में चाहिए, तो ये पॉसिबल नहीं है, ये गलत ऑप्शन होगा। डेल्टा स्टार के बारे में बात करें तो यहाँ पे भी minus thirty degree shift and plus thirty degree shift available है, होता है ऐसा डेल्टा में। तो 0 और 180 डिग्री यहाँ पे भी पॉसिबल नहीं है। हाँ, स्टार स्टार कनेक्शन में ये पॉसिबल है, और ये तो एक ऑल टुगेदर डिफरेंट कॉम्बिनेशन है, जिगजैग कनेक्शन, इसका काम ही कुछ और होता है, राइट, जिगजैग कनेक्शन का। तो ये डिफरेंट अरेंजमेंट है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होने वाला है, स्टार स्टार कनेक्शन। आप चाहें तो यहाँ पे स्टार कुछ इस तरीके से एंड यहाँ पे भी स्टार स्टार कनेक्शन, क्योंकि ये जीरो डिग्री और 180 डिग्री का शिफ्ट आपको प्रोवाइड कर सकता है। मतलब स्टार स्टार कनेक्शन के साथ हम लोग पैरेलली कर सकते हैं, पैरेलल कनेक्शन कर सकते हैं डेल्टा डेल्टा ट्रांसफार्मर का। तो ये इजी सा क्वेश्चन था, आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, which of the following connection is used as a distribution transformer. Distribution transformer के बारे में बात कर रहे हैं तो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में क्या होता है बताइएगा। लो वोल्टेज का रिक्वायरमेंट है, लो वोल्टेज का रिक्वायरमेंट है, तो लो वोल्टेज का मतलब high voltage divided by low voltage, मतलब यहाँ पे एक ऐसा ट्रांसफार्मर का रिक्वायरमेंट है, step down, step down transformer. मतलब एचवी इसका कैसा रहेगा, एचवी साइड और एलवी साइड, एचवी डेल्टा में रख सकते हैं और LV, sorry just a second, let me erase this. तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का क्या मतलब होता है, HV to LV transformer, HV to LV transformer, यही हुआ ना step down transformer, HV to LV transformer. General recommendation क्या कहता है, एचवी साइड किस में कनेक्टेड होना चाहिए, स्टार में, एंड एलवी साइड किस में कनेक्टेड होना चाहिए, डेल्टा में। तो स्टार डेल्टा ट्रांसफार्मर हम लोग यूज कर सकते हैं आपके स्टेप डाउन एप्लीकेशन में। लेकिन as a distribution transformer to supply single phase loads, single phase loads जो कि आपके पास अवेलेबल हैं, सीलिंग फैन वगैरह, सिंगल फेज लोड्स को सेटिस्फाई कराने के लिए हमारे पास फोर्सफुली हम लोग स्टार डेल्टा ट्रांसफार्मर नहीं यूज करते हैं। ये एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन है कि हम लोग यहाँ पे क्या यूज करते हैं, डेल्टा स्टार ट्रांसफार्मर यूज करते हैं, डेल्टा स्टार ट्रांसफार्मर। क्यों? क्योंकि सेकेंडरी साइड में स्टार अवेलेबल रहेगा तभी तो न्यूट्रल प्रोवाइड कर पाएगा और सिंगल फेज लोड को सेटिस्फाई करवा पाएगा। तो यहाँ पे डेल्टा स्टार ट्रांसफार्मर कहाँ पे दिया हुआ है, option B is correct, option B is correct, right. तो आपको सारी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि कहाँ पे कौन सा ट्रांसफार्मर यूज करना है। इसके लिए सेपरेट सेक्शन आपको प्रोवाइड कर दिया गया है, वो सेशन अगर आप देखते हैं तो इजीली आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। नेक्स्ट uh, अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर थर्ड की, a three phase power transformer is provided with a star delta connection. Three phase power transformer है with a star delta connection के साथ ये अवेलेबल है, star delta transformer. In order to protect against fault connection for current transformer should be in, तो यहाँ पे देखिएगा स्टार टू डेल्टा में प्लस थर्टी डिग्री और माइनस थर्टी डिग्री का शिफ्ट अवेलेबल होता है, राइट। तो हम लोग सीटी जो है, सीटी कुछ इस तरीके से यूज करेंगे कि ये जो फेज शिफ्ट है उसको नेग्लिफाई कर सके, नेग्लिफाई कर सके।
जिससे प्रोटेस्ट प्रोटेक्शन स्कीम में कोई भी दिक्कत ना हो। ये एग्जैक्टली पावर सिस्टम का क्वेश्चन दिया हुआ है, तो आपको जस्ट आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए कि अगर ये स्टार डेल्टा है तो ये डेल्टा स्टार में इसको हम लोग रखेंगे, डेल्टा स्टार में, कि डेल्टा स्टार में हम लोग रखेंगे कि ये अगर प्लस थर्टी डिग्री का शिफ्ट प्रोवाइड कर रहा है तो ये इस शिफ्ट को नेग्लीफाई कर सके। तो एग्जैक्टली ये मशीन के कॉन्सेप्ट के बेसिस पे नहीं है, तो आप इसको छोड़ सकते हैं for the time being. Power system protection में आप इसके बारे में पढ़ेंगे, सीटी के बारे में, राइट। तो as of now option B is right answer for this question. Next question की तरफ आगे बढ़े अगर हम लोग, तो क्योंकि सीटी का कॉन्सेप्ट अभी हम लोगों ने डिस्कशन नहीं किया है, अदरवाइज अब हम लोगों को यहाँ पे प्रोटेक्शन स्कीम के बारे में बात करना पड़ेगा, तो ये क्वेश्चन आप लीव कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। A three phase transformer is connected in a star delta fashion. ये देखिए, ये ए बी सी तीनों जो है न्यूट्रल के साथ इस तरीके से कनेक्टेड है और यहाँ से टर्मिनल्स लिया गया है, तो आप कुछ इस तरीके से भी ड्रॉ कर सकते हैं। स्टार डेल्टा फैशन में कुछ इस तरीके से ट्रांसफार्मर आपको मेंशन है। और यहाँ पे लोड है थ्री फेज लोड, जो कि कितना ओम दिया हुआ है, four ohm, four ohm, four ohm. Star delta is shown supplying a balanced resistive load, resistive load को सेटिस्फाई कर रहा है। Given that V A N, V A N मतलब इसके न्यूट्रल के रेस्पेक्ट में वी ए एन का जो वोल्टेज है वो ट्वेंटी, तो इसको अगर हम लोग ये मैक्सिमम वैल्यू होती है ना, आर एम एस वैल्यू में अगर लिखना है तो R M V R M S is equal to V M by root two, V M by root two at an angle zero degree से हम लोग यहाँ का वोल्टेज जो है V A N, V A N represent कर सकते हैं। कैपिटल में लिखिएगा क्योंकि एच वी साइड है, right. Then find the value of primary R M S current I A, ये प्राइमरी करंट जो है आई ए की वैल्यू कितनी होगी इन एम्स, तो ये आपसे पूछा हुआ है। तो सिंप्लीफाई करके आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। देखिएगा हम लोग किस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। इजी सा क्वेश्चन है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको। ये स्टार साइड था और ये डेल्टा साइड था ना, राइट। अब इस स्टार को डेल्टा में अगर हम लोग कन्वर्ट करें तो स्टार टू डेल्टा ट्रांसमिट करते हैं, स्टार छोटा होता है, डेल्टा बड़ा होता है। तो स्टार से जब डेल्टा में रेजिस्टिव वैल्यू को लेके जाते हैं, ओहमिक वैल्यू को लेके जाते हैं, तो थ्री टाइम्स इंक्रीज हो जाती हैं। देखिएगा जितने भी लिम्स हैं इसके, जितने भी ब्रांचेस हैं, सभी में चार ओम है ना, तो चार में तीन टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा, तो चार तिहाई बारह। तो ये आपको डेल्टा में जब कन्वर्ट होगा तो कुछ इस तरीके से ये लोड बारह ओम, बारह ओम और बारह ओम, फोर मल्टीप्लाइड विथ थ्री, जो कि बारह ओम के लोड में कन्वर्ट हो जाएगा, बारह ओम के रजिस्टर्स में कन्वर्ट हो जाएगा इक्विवेलेंट। तो स्टार्ट से डेल्टा में हम लोगों ने कन्वर्ट कर लिया, राइट, और इनको कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर दिया। अब देखिएगा ये फेस टू फेस कपलिंग है ना, फेस टू फेस कपलिंग है, तो पर फेस बेसिस पे अगर इस सर्किट को हम लोग ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं कि आप पर फेस बेसिस पे और यहाँ पे डेल्टा का फेस टू फेस कपलिंग, मतलब इस वाले फेस के साथ ये वाला फेस ड्रॉ किया और यह इस फेस के साथ कौन सा लोड कनेक्टेड है, 12 ओम का लोड कनेक्टेड है, 12 ओम। और यहाँ का वोल्टेज कितना देखने के लिए मिल रहा है, पर फेस का वोल्टेज कितना था, 20 divided by root two at an angle 0 degree, ये वोल्टेज आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा था। तो सेकेंडरी साइड में कितना वोल्टेज आपको देखने के लिए मिलेगा आप देख सकते हैं, टर्न्स रेशियो वगैरह के थ्रू कैलकुलेट कर सकते हैं। टर्न्स रेशियो कितना दिया हुआ है ट्रांसफार्मर का, वन रेशियो टू दिया हुआ है। तो इसके बेसिस पे हम लोग इसको प्राइमरी साइड में ट्रांसमिट कर लेते हैं, ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो देखिएगा अगर प्राइमरी इक्विवेलेंट सर्किट में ड्रॉ करें हम लोग तो कुछ इस तरीके से ड्रॉ किया जा सकता है कि ये सोर्स कितने का था, ये सोर्स जो कनेक्टेड है यहाँ पे, ये है आपका सोर्स 20 divided by root two at an angle 0 degree. And इस तरफ के जो 12 ओम को इस तरफ अगर हम लोग ट्रांसमिट करें तो ये कितना हो जाएगा, देखिएगा हायर वोल्टेज एचवी साइड से किधर आ रहा है, एलवी साइड में। तो एलवी साइड में इंपिडेंस की वैल्यू जो ओहमिक वैल्यू होती है वो कितने टाइम्स रिड्यूस हो जाती है, टर्न्स रेशियो स्क्वायर टाइम्स। तो ए की वैल्यू कितनी है, H V divided by L V होता है ए टर्न्स रेशियो जो होता है, जो कि एच वी साइड 2 है एंड एल वी साइड 1 है, वन रेशियो टू है ना, तो एच वी साइड कितना है 2, एल वी साइड 1 है, तो 2 ratio 1, H V by L V always turns ratio, कभी मिस्टेक नहीं करेंगे आप। 2 टर्न्स रेशियो 2 आ गया, मतलब कि टर्न्स रेशियो स्क्वायर टाइम्स ये रिड्यूस होगा, तो ए स्क्वायर मतलब 2 स्क्वायर मतलब कि 4 टाइम्स रिड्यूस होगा, मतलब ये सॉल्व होके कितना आ जाएगा 4, ये थ्री, थ्री आपको देखने के लिए मिल रहा है। अब यहाँ पे अगर आपको करेक्ट कैलकुलेट करना है तो यही तो आई ए है। आई ए आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, 20 divided by root two divided by कितना आ रहा है 3, इसकी वैल्यू कितनी आ गई तीन, तीन ओम। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो 20 डिवाइडेड बाई रूट टू और 3 डिवाइडेड बाई 1 तो 1 डिवाइडेड बाई 3 आ जाएगा थ्री रूट टू। तो आंसर किस में दिया हुआ है, आपको न्यूमेरिकल आंसर चाहिए क्या? हाँ, न्यूमेरिकल आंसर आपको चाहिए, फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में चाहिए, ऑप्शंस नहीं गिवन है इसमें, तो यही आंसर है। इसको आप चाहें तो कैलकुल-, फर्दर कैलकुलेट करके, अ, चीज़ें निकाल सकते हैं। 20 डिवाइडेड बाई, अ, व्हाट हैपेंस, चार एक बारह, हाँ, तो आंसर चेक कर रहे हैं हम लोग, ये करेक्ट आंसर है जो कि आंसर आ रहा है एग्जैक्टली करेक्ट हम लोगों ने सॉल्व किया हुआ है। 4.714 is the right answer amps में, राइट। तो कोई भी डाउट करने की ज़रूरत नहीं है, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है। तो सिंपल सा था, ज़्यादा कुछ नहीं करना था इसमें, लेकिन अच्छा क्वेश्चन था आपकी अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, the secondary winding of a distribution transformer is always connected in. Secondary winding of distribution, distribution transformer का जो सेकेंडरी होता है वो ऑलवेज क्या रखते हैं हम लोग स्टार में, जिससे न्यूट्रल मिल सके, न्यूट्रल मिल सके और सिंगल फेज लोड्स को सेटिस्फाई किया जा सके, फुलफिल किया जा सके, राइट। तो कौन सा कनेक्शन होता है? Star connection. Option B is correct, option B is correct. Next question, when VV system is converted into D, uh, delta delta system, the capacity, आप लोगों को पता है कि डेल्टा डेल्टा में अगर 100% शेयर कर रहा है लोड, तो स्टार स्टार में कितना, सॉरी, तो आपका ओपन डेल्टा में कितना करेगा, वी वी कनेक्शन जिसको हम लोग कहते हैं open delta connection. Last session में हम लोगों ने इसके बारे में बात किया हुआ था कि ओपन डेल्टा में एक ट्रांसफार्मर अगर रिमूव हो जाता है तो ये 57.7% ऑफ, अ, डेल्टा डेल्टा ट्रांसफार्मर की कैपेसिटी शेयर कर सकता है। अ, तो हम लोगों को बात करना है सिस्टम इंक्रीज्ड बाई। अच्छा, अब अगर सपोज करिए इससे वर्क हो रहा था तो फिर एक ट्रांसफार्मर जो कि मेंटेनेंस पर्पस के लिए वर्कशॉप गया हुआ था वो वापस आ जाता है, तो ये अगर डेल्टा डेल्टा में इतना शेयर कर रहा था तो अब फिर से अगर हम लोग डेल्टा डेल्टा कनेक्ट करें तो वो ट्रांसफार्मर कितना शेयर कर पाएगा, मतलब कितना इंक्रीमेंट देखने के लिए मिलेगा, अ, प्रीवियस केसेस से। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि डेल्टा के केस के बारे में बात करें, नॉर्मली डेल्टा के बारे में बात करते हैं तो ये होता है आपका फेज वोल्टेज वीपी, और ये क्या होता है लाइन वोल्टेज, और ये क्या होता है लाइन करंट, एंड, uh, ये क्या होता है फेज करंट, राइट। तो I L is equals to क्या होता है यहाँ पे root three times of I P होता है, and, uh, V L is equals to क्या होता है वी पी होता है। और एस के बारे में बात करें तो S is equals to root three times of V L I L होता है। और इस चीज़ को अगर हम लोग कन्वर्ट करते हैं रूट थ्री, वी एल की वैल्यू कितनी लिखी जा सकती है, वी पी लिखी जा सकती है, एंड आई एल की वैल्यू कितनी लिखी जा सकती है, आई एल की वैल्यू हम लोग root three times of I P लिख सकते हैं, राइट। तो डिटेल में एक बार सॉल्व कर लेते हैं जिससे जो भी कंफ्यूजन है वो सारी चीज़ें दूर हो सके। तो रूट थ्री आई पी की जगह पे हम लोग आई एल लिख सकते हैं, I L की जगह पे root three times of I P लिख दिया हम लोगों ने। तो इसको अगर हम लोग सॉल्व कर, सॉल्व करते हैं तो three V P I P आपको देखने के लिए मिलेगा। नाउ अब ओपन डेल्टा कनेक्शन है, अगर ओपन डेल्टा की एक ट्रांसफार्मर आपने रिमूव कर दिया उस केसेस में कितना देखने की, इसके अक्रॉस का वोल्टेज कितना है वी एल, और यही वोल्टेज आपको वी पी देखने के लिए मिल रहा है, राइट। और ये यहाँ पे करंट कितना फ्लो कर रहा है, यहाँ पे बताइएगा करंट कितना फ्लो कर रहा है, लाइन करंट है ना I L, और यही सेम करंट यहाँ से I P देखने के लिए मिल रहा है। तो इसके बारे में बात करें I L is equal to क्या लिखा जा सकता है, I P, and V L is equal to V P लिखा जा सकता है। तो मतलब कि एस के बारे में बात करें जो कि root three V L I L होता है, जनरल थ्री फेज पावर जो होता है, तो रूट थ्री आपने कर दिया यहाँ पे, और V L is equal to क्योंकि वी पी है तो वी पी आपने डायरेक्टली लिख दिया, I L is equal to I P है तो I P directly लिख दिया, तो मतलब एस की वैल्यू यहाँ पे इतनी देखने के लिए मिल रही है, और यहाँ पे एस की वैल्यू कितनी देखने के लिए मिल रही है, three times of V P I P. अब इसमें कितना इंक्रीमेंट देखने के लिए मिलेगा, परसेंटेज इंक्रीमेंट, तो इसको हम लोग कुछ इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं कि, अ, डेल्टा क्लोज्ड डेल्टा डेल्टा की जो कैपेसिटी है, just a second, S of delta delta, इसको किससे माइनस करें, किससे कंपेयर कर रहे हैं हम लोग, ओपन डेल्टा से कंपेयर कर रहे हैं, राइट, ओपन डेल्टा से। तो कंपैरिजन का बेस क्या होगा, ओपन डेल्टा। इस तरीके से मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड कर दें तो ये कैलकुलेट हो जाएगी, परसेंटेज इंक्रीमेंट मिल जाएगा। तो एस डेल्टा डेल्टा की वैल्यू कितनी है, एस डेल्टा डेल्टा की वैल्यू, एस डेल्टा डेल्टा यही है ना जी, ये एस डेल्टा डेल्टा है और ये एस ओपन डेल्टा है वीवी कनेक्शन का। तो डेल्टा डेल्टा है आपका three V P I P minus V V का कितना है, root three V P I P. तो ये करके हम लोगों ने वी पी आई पी को कॉमन ले लिया, V P I P divided by S V V का कितना है, root three V P I P, root three V P I P. तो V P I P V P I P get cancelled, ये वैल्यू कितनी आ रही है ये कैलकुलेट कर लीजिए। तो three minus root three divided by root three अगर कैलकुलेट करके देखें हम लोग तो ये वैल्यू आपको मिलेगी three minus root three divided by root three multiplied with hundred, seventy three point two, seventy three point two percent.
इतना इंक्रीमेंट आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो आप कैलकुलेटर के थ्रू कैलकुलेट कर सकते हैं क्योंकि एग्जाम में आपके पास कैलकुलेटर अवेलेबल रहेगा। Option C is correct, option C correct है इसका, राइट। तो अगर वीवी कनेक्शन में वर्क कर रहा है और फिर अगर हम लोग डेल्टा डेल्टा में फिर से जो ट्रांसफार्मर रिमूव किए थे उसको लगा देते हैं तो कैपेसिटी में कितना इंक्रीमेंट देखने के लिए मिल रहा है, 73.2%, 73.2% इंक्रीमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं, a three phase transformer connected in star delta, three phase transformer है और ये किस में कनेक्टेड है, स्टार डेल्टा में। Is composed of three single phase transformer each rated 127 volt divided by 13.2 kV line to line voltage, line to line voltage है ये ratio for a three phase transformer is. अच्छा, the line to line voltage ratio हम लोगों को निकालना है। तो देखिएगा स्टार डेल्टा की कैपेसिटी uh, आपको दी हुई है, just a second, a three phase transformer connected in star delta compose of three single phase transformer each rated. अच्छा, ये पर फेज के रेस्पेक्ट में आपको रेटिंग दी हुई है, पर फेज के वोल्टेज की रेटिंग आपको दी हुई है और आपको line to line voltage ratio of the given transformer निकालना है। ओके, तो बात करते हैं हम लोग, स्टार डेल्टा ट्रांसफार्मर है कुछ इस तरीके से, ये स्टार साइड इस ऐसा, डेल्टा साइड ऐसा, और इसके पर फेज की वोल्टेज, पर फेज की वोल्टेज आपको दी हुई है। यहाँ पे कितना वोल्ट है, यहाँ पे 127 वोल्ट है, ये एच वी साइड है और ये एल वी साइड है, और यहाँ पे पर फेज का वोल्टेज जो है वो आपको मेंशन है लो वोल्टेज साइड का 13.2 केवी, 13.2 केवी। तो इधर का voltage, line to line voltages का रेशियो आपको निकालना है, लाइन टू लाइन वोल्टेज का रेशियो आपको निकालना है। तो आप इजीली निकाल सकते हैं क्योंकि आपको पता है कि V L is equal to root three times of V P होता है। तो वी पी कितना है, 127 रूट थ्री आपने कर दिया यहाँ पे वोल्ट, ये वोल्ट और ये सॉरी वोल्ट में है कि केवी में है, आ, अच्छा ये वोल्ट में है, इधर वाला केवी में है सेकेंडरी साइड। ओके राइट, तो आप इन दोनों का रेशियो फाइंड आउट कर लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। क्या रेशियो फाइंड आउट करना है आपको, जस्ट कैलकुलेटर में रखिए 127 root three divided by 13.2 K V. तो ये यहाँ का वोल्टेज कितना है, 13.2 K V. Line voltage is equal to phase voltage, V L is equal to V P in case of delta, और यहाँ पे वोल्टेज ये होगा। तो इन दोनों का रेशियो कितना, आपको आंसर किस फॉर्म में दिया हुआ है, लेट मी चेक।
तो 127 का अगर रूट थ्री से मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो ये 220 divided by thirteen point two twenty divided by thirteen point two is the right answer. ये आंसर करेक्ट देखने के लिए मिलेगा। Option A is correct for this question, right. तो option A is correct for this question. तो इजी क्वेश्चन था, कुछ करना नहीं था इसमें। वोल्टेज फेज वोल्टेजेस दिए हुए थे, लाइन वोल्टेजेस आपको कैलकुलेट करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं हम लोग। When a three phase load is comparatively small so that the installation does not uh, warrant a three phase transformer bank, which of the following three phase transformer connection is used? अच्छा, थ्री फेज लोड क्या है? थ्री फेज लोड अगर स्मॉल है, कंपैरेटिवली स्मॉल है, so that installation does not warrant a three phase transformer bank, मतलब इतना स्मॉल है ये लोड कि थ्री फेज ट्रांसफार्मर बैंक लगाने की जरूरत नहीं है। थ्री फेज ट्रांसफार्मर बैंक अगर हम लोग लगाते हैं तो एक्सेस पावर रहेगा जो कि ये लोड एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, इतना स्मॉल लोड है, राइट। तो आप क्या कर सकते हैं, कौन से ऑप्शन के साथ जा सकते हैं? डेल्टा स्टार ट्रांसफार्मर के जाएँगे, स्कॉट कनेक्शन करेंगे। स्कॉट कनेक्शन कब करते हैं? Three phase to two phase conversion करते हैं, तब स्कॉट कनेक्शन आप यूज करते हैं। स्टार स्टार कनेक्शन हम लोग यूज नहीं करते हैं because of magnetising phenomena, phenomena. तो डेल्टा स्टार ट्रांसफार्मर में नहीं यूज करेंगे, आप वीवी कनेक्शन यूज करेंगे, क्योंकि इसमें क्या है, अगर डेल्टा डेल्टा ट्रांसफार्मर यूज किया है और वीवी कनेक्शन में क्या होता है कि 100% का 57.7% ये शेयर कर सकता है, तो रेड्यूस्ड लोड है तो इतनी वीवी कनेक्शन यहाँ पे वर्क कर सकता है। तो बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन ए देखने के लिए मिलेगा, राइट। आशा करते हैं आप समझ गए होंगे क्वेश्चन का जो सेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, with reference to delta delta connection of a three phase transformer, statement true and false for the following statement. तो डेल्टा डेल्टा कनेक्शन के बारे में हम लोगों को बात करना है। फर्स्ट वन स्टेटमेंट दिया हुआ है, first statement, it is satisfactory, it is satisfactory for both balanced and unbalanced loading. तो ये करेक्ट है, डेल्टा डेल्टा लोड बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड। अनबैलेंसिंग के केस में जो three phase zero sequence currents वगैरह आते हैं वो इजीली यहाँ पे फेजेस ऑफ डेल्टा में सर्कुलेट कर सकते हैं, जो कि लाइन को अफेक्ट नहीं करेंगे। तो ये एक चैलेंजिंग है, अनबैलेंस के केस में हम लोग यूज़ कर सकते हैं डेल्टा डेल्टा में easily.
नेक्स्ट जो स्टेटमेंट दिया हुआ है, पहला वाला स्टेटमेंट ट्रू है, सेकंड वाला स्टेटमेंट है third harmonic does not appear in the output voltage wave. ये भी करेक्ट है कि थर्ड हार्मोनिक के बारे में बात करें तो थर्ड हार्मोनिक फेजेस में सर्कुलेट हो जाते हैं तो लाइंस के अक्रॉस में अब्सेंट रहते हैं, अब्सेंट रहते हैं, जो कि लोड को थर्ड हार्मोनिक से कोई भी इफेक्ट नहीं देखने के लिए मिलता है। इसीलिए हम लोग प्रीफर करते हैं कि at least, at least one side of transformers must be connected in delta, in delta, इसी रीजन होने की वजह से। तो ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। ये हार्मोनिक्स और सीक्वेंस करंट का क्वेश्चन है, तो इसके लिए आपको और भी पढ़ने की ज़रूरत है, हार्मोनिक वाले सेक्शन को पढ़ने की ज़रूरत है। तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। Which option is correct? Option C is correct, option C correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, which of the following three phase connections of transformers is rarely used? तो स्टार स्टार ट्रांसफार्मर हम लोग रेयरली यूज करते हैं। क्यों? क्योंकि ऑस्किलेटिंग न्यूट्रल, ऑस्किलेटिंग न्यूट्रल का जो प्रॉब्लम होता है वो ऑब्जर्व होता है, and three third harmonic issue, issue and zero sequence current issue, current issue होने की वजह से हम लोग क्या प्रिफर करते हैं यूज़ करना। अगर स्टार स्टार ट्रांसफार्मर आपको हायर वोल्टेजेस में यूज़ करना भी है तो एटलीस्ट टर्सरी वाइंडिंग यूज़ करिए, आप टर्सरी वाइंडिंग यूज़ करिए इसमें winding, and that must be delta connected. कि अगर आप टर्सरी वाइंडिंग यूज़ करते हैं और डेल्टा कनेक्शन यूज़ कर लेते हैं तो आप star star transformer higher voltages के लिए यूज़ कर सकते हैं। Right, next question, delta star transformer works satisfactorily when load is balanced only, load is unbalanced only, on balanced as well as unbalanced load, none of the above. तो बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड दोनों में delta transformer, delta star transformer use किया जा सकता है कि बैलेंस्ड भी है तब भी हैप्पीली वर्क करेगा, अनबैलेंस्ड भी है तब भी हैप्पीली वर्क करेगा, क्योंकि डेल्टा है, अगर कोई भी मैग्नेटाइजिंग करंट या फिर थर्ड हार्मोनिक का इशू आता है तो वो डेल्टा के फेजेस में सर्कुलेट होके सारी चीज़ें बैलेंस कर देगा, संतुलित कर देगा। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, which of the following can not be possible way of connecting three phase phases in a three phase transformer.
हाँ, तो स्टार कनेक्शन पॉसिबल है, डेल्टा कनेक्शन पॉसिबल है, जिग जैग स्टार पॉसिबल है, आसिमेट्रिकल जिसको बोलते हैं हम लोग। हेक्सागोनल नहीं पॉसिबल है, ये आपने कभी सुना भी नहीं होगा, हेक्सागोनल, गोनल, हेक्सागोनल आपके पास नहीं पॉसिबल है, ये ऐसे ही ऑप्शन दे दिया हुआ है, तो option D is wrong, sorry right for this. Next question है, which of the following is correct use of delta delta connection. तो डेल्टा डेल्टा कनेक्शन का यूज, करेक्ट यूज क्या होता है? This connection is economical for HV transformers, obvious सी बात है, yes. This is use for smaller power system, sorry sorry power system. This is best match for ultra HV transformer, this suits large LV transformer. तो देखिए जनरल रिकमेंडेशन क्या कहता है, star is use for HV and delta is used for LV. तो लो वोल्टेज, डेल्टा में क्या देखने के लिए मिला था, low voltage high capacity, capacity applications में इसका यूज कर सकते हैं। अगर आपने वो सेशन नहीं देखा हुआ है जनरल रिकमेंडेशन एंड एक्सेप्शन वाला थ्री फेज ट्रांसफार्मर का, वो जरूर देखिएगा, वहां पे आपको क्लियर होगा। This suits large LV transformers. तो डेल्टा डेल्टा कनेक्शंस में लार्ज कैपेसिटी क्या है, लार्ज मतलब केवीए कैपेसिटी क्या है, लार्ज है, एंड वोल्टेज रेटिंग क्या है, voltage low LV transformer, low voltage transformer में, low voltage and high capacity transformer में डेल्टा यूज किया जा सकता है। Option D is correct option for this. Next question के बारे में बात करें, there is a phase difference of fill in the blanks between the corresponding phases of primary and secondary in star delta transformer. Star delta transformer में तो 30 डिग्री लैग या फिर 30 डिग्री लीड का कनेक्शन यहाँ पे पॉसिबल हो सकता है, यही फेज डिफरेंसेस हो सकते हैं। 60 डिग्री हो सकता है क्या? नहीं। वोल्टेज में होता है कि करंट में फेज डिफरेंस? तो वोल्टेजेस में होता है, लाइन वोल्टेजेस में, लाइन वोल्टेज, करंट वगैरह का वोल्टेज फेज डिफरेंस नहीं, लाइन वोल्टेजेस का फेज डिफरेंस होता है, जो कि डिफरेंट फेजर ग्रुप्स होते हैं थ्री फेज ट्रांसफार्मर में। आ, तो zero degree current no, current no, तो 30 degree voltage is right answer, option A is the best match. Next question है, which of the following connection is used as a distribution transformer. तो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में हम लोग क्या यूज करेंगे, सेकेंडरी साइड क्या होना चाहिए, स्टार होना चाहिए। तो स्टार स्टार कनेक्शन नहीं यूज करते हैं क्यों, क्योंकि तीन प्रॉब्लम्स हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं हमारे पास, प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से नहीं यूज़ करते हैं। डेल्टा में डेल्टा है इधर तो ये नहीं यूज़ करेंगे, यहाँ पे भी डेल्टा है, ये बेस्ट ऑप्शन है, ऑप्शन बी इज करेक्ट कि delta star transformer as a DT हम लोग यूज़ कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर, क्योंकि यहाँ पे न्यूट्रल का रिक्वायरमेंट है to supply the single phase load, single phase load.
नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आज के सेशन में इतने ही क्वेश्चंस थे जिसकी बेहतरीन प्रैक्टिस किया हम लोगों ने। अगर आपने जनरल रिकमेंडेशन एंड एक्सेप्शन वाला जो थ्री Phase Transformer का लेक्चर है वो नहीं देखा होगा, जरूर जाके चेकआउट करिए, जिसके बेसिस पे आपको मल्टीपल क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में देखने के लिए मिले हुए हैं। तो थ्री Phase Transformer का एमसीक्यू प्रैक्टिस यहाँ पे हम लोगों ने आ, किया और ब्यूटीफुल आइडिया क्रिएट किया। नेक्स्ट सेशन में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के साथ होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। अच्छे से प्रिपेयर करिए और आपको जो भी नीड है कमेंट सेक्शन में बताते रहिए, अकॉर्डिंगली हम लोग सेशन को मॉडिफाई करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे। Thank you very much for this session. Very very all the best.